Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगी NY Bae के इस Full Coverage Concealer Pallette का। ये जो शेड है ये है ज़ीरो टू, जो मेरे स्किन टोन के लिए परफेक्ट है। और ये थ्री शेड्स में अवेलेबल है, zero one, zero two, zero three. ज़्यादा जिनकी स्किन फेयर है वो ज़ीरो वन ले सकते हो, जो मेरी तरह मीडियम स्किन टोन के हो वो ज़ीरो टू ले लो, और जिनकी स्किन टोन थोड़ा डीप है, डार्क है, वो ज़ीरो थ्री ले सकते हैं। अभी मैंने ये जो बेस किया है ना वो इसी की हेल्प से किया है और अलग से कोई फाउंडेशन कंसीलर नहीं लगाया है, सिर्फ इस पैलेट की हेल्प से मैंने ये बेस क्रिएट किया है। आ, बस ऊपर से थोड़ा सा ब्लश एंड मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया है, बाकी और कुछ अलग से यूज़ नहीं किया है। ये बेस मैंने कैसे क्रिएट किया है मैं अभी आपको दिखाती हूँ। पहले इस कंसीलर पैलेट की थोड़ी सी डिटेलिंग मैं आप सबके साथ शेयर कर दूँ, इसका टेक्सचर कैसा है, किस टाइप की स्किन के लिए अच्छा रहेगा, सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्योंकि अगर आप इसको लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैंने इसे खुद से मंगाया है। तो कैसा फील किया, कैसा टेक्सचर है, ब्लेंडिंग कैसी है, सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो चलिए पहले इसकी डिटेलिंग देखते हैं और फिर जब मैंने अभी ये बेस क्रिएट किया है वो पार्ट में आप सबके साथ शेयर करती हूँ। सो ये है गाइज NY Bae का Full Coverage Concealer Pallette. Three hundred forty nine rupees इसका एम आर पी है। और आपको पर्पल पे डेफिनेटली थोड़ा बहुत डिस्काउंट इस पर मिलेगा, मुझे भी टेन परसेंट डिस्काउंट इस पर मिला था। एंड जो शेड मैंने अपने लिए मंगाया है ये वाला, ये है ज़ीरो टू। अगर आप मीडियम स्किन टोन के हो तो आप ज़ीरो टू लेना, अगर आपकी स्किन फेयर है तो आप ज़ीरो वन लेना, अगर आप थोड़ा डीप स्किन टोन के हो तो आप ज़ीरो थ्री ले सकते हो। सो, इस तरीके की बहुत ही प्यारी ये येलो कलर की जो पैकेजिंग पैकेजिंग मुझे बहुत पसंद आई है इसकी। अभी तक मैंने इसे यूज़ नहीं किया है, आप देख ही सकते हो बिल्कुल फ्रेश है ये पीस। आज इस वीडियो में जब रेडी हो रही थी मैं तो मैंने कहा चलो इसी के साथ बेस क्रिएट करते हैं, तो पता भी लग जाएगा कि ये कैसा काम करता है। कंसिस्टेंसी इसकी क्रीमी है। सो, वैसे तो अब आगे गर्मियाँ आ रही हैं और गर्मियों में मैं इस तरीके के क्रीम प्रोडक्ट्स नहीं अप्लाई करती हूँ, बट फिर भी इसे ट्राई तो करना ही है ना कि लगाने के बाद जब फेस पे लगाते हैं तो ये मतलब कितना ज़्यादा क्रीमी है, ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल ट्रांसफ़र हो रहा है, है ना। ये हर चीज़ देखने के लिए इसे अप्लाई तो करना पड़ेगा। मैंने ना अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप कर रखा है एंड मैंने प्राइमर भी लगा रखा है। देखो प्राइमर के बिना कभी भी कोई बेस प्रोडक्ट मत लगाया करो। अगर आप प्राइमर नहीं लगाते हो, आप कोई भी बेस प्रोडक्ट लगाओगे ना वो अपना कलर चेंज कर जाता है, क्योंकि वो स्किन के ऑयल के साथ मैच कर जाता है। जो प्रोडक्ट्स का ऑयल है वो स्किन के ऑयल के साथ मैच करता है। मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि प्राइमर के बिना कभी भी आप कोई बेस प्रोडक्ट मत लगाओ। सो मैंने प्राइमर लगा लिया था और सबसे पहले मैंने इसमें से ये ऑरेंज करेक्टर लिया है। आ, मेरे ना उतने ज़्यादा आप देख सकते हो कोई स्किन प्रॉब्लम नहीं है, कोई डार्क सर्कल नहीं है, तो मैं अगर वैसे लगाऊं तो मैं कोई डार्क कलर का कंसीलर यूज़ करती हूँ या मैं पीच करेक्टर का यूज़ करती हूँ। ये जो इतना डार्क ऑरेंज कलर का जो शेड है वो मैं यूज़ कभी भी वैसे करती ही नहीं हूँ अपने पर्सनल लाइफ में, या मुझे कभी भी मेकअप करना हो मैं नहीं करती, बट मेरे को चेक करना था कि ये किस तरीके की कवरेज दे रहा है, इसलिए मैंने ये ऑरेंज करेक्टर लगाया। जिनकी पिगमेंटेशन बहुत डार्क होती है, डार्क सर्कल्स बहुत ज़्यादा डार्क है ना, तब आप ये ऑरेंज करेक्टर लगाना, अदरवाइज़ आप डार्क कंसीलर या फिर आप पीच करेक्टर का यूज़ कर सकते हो। जब भी हम ऑरेंज करेक्टर लगाते हैं तो उसे हमें टोन डाउन करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप ऑरेंज करेक्टर के ऊपर डायरेक्ट अपना फाउंडेशन या जो बेस प्रोडक्ट आपको लगाना है लगाओगे तो वो ऑरेंज जो कलर है ना वो दिखता है। उसको टोन डाउन करने के लिए मैंने यहाँ पर ये जो येलो शेड था ना वो लिया है। जब हम येलो शेड अप्लाई कर लेते हैं ना उससे एक बहुत अच्छा ब्राइटन इफेक्ट आता है और येलो वैसे भी ब्राइटनिंग के लिए होता है। समटाइम्स मैं वैसे भी येलो करेक्टर का यूज़ करती हूँ अपने अंडर आइज़ पे ताकि एक अच्छा ब्राइटन इफेक्ट आए। तो येलो जो कंसीलर था, जो करेक्टर था, मैंने उसे अप्लाई किया और बस उसी के ऊपर ऊपर पूरे फेस पे नहीं, जहाँ जहाँ ऑरेंज करेक्टर लगाया है वहाँ वहाँ पे मैंने येलो करेक्टर को अच्छे से ब्लेंड कर लिया। ब्लेंडिंग के टाइम आपको ये ध्यान देना है, आप जो ब्यूटी ब्लेंडर या ब्रश यूज़ कर रहे हो, वैसे तो जब आप ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हो ना उससे फिनिश अच्छी आ जाती है, तो उसको बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है, ठीक है। अच्छे से उसको डैबिंग मोशन में आपको अप्लाई करना है वहीं वहीं। इस चीज़ का ध्यान देना है कि इस तरीके से कभी भी मतलब नहीं ब्लेंडर को यूज़ करना कि जो ऑरेंज करेक्टर है वो अपनी जगह छोड़ दे। और जब आप ऑरेंज करेक्टर लगाओ तो एक से दो मिनट तक का वेट ज़रूर करना ताकि वो थोड़ा स्किन में सेट हो जाए, फिर आप ये येलो कंसीलर लगाना। अब इसके बाद मैं कंफ्यूज हो रही थी कि मैं अब फाइनल बेस प्रोडक्ट कौन सा लगाऊं, क्योंकि इसमें तीन शेड्स थे जो बिल्कुल सिमिलर हैं, जिसमें उन्होंने दो कंसीलर बोल रखे थे, एक फाउंडेशन शेड बोल रखा था, बट वो ऑलमोस्ट सब सिमिलर ही थे। सो मैंने एक शेड पिक किया और ब्रश की हेल्प से लगाना शुरू किया। और गाइज़ पता है सबसे अच्छी बात मुझे इस पैलेट की क्या लगी, वो आप देख ही सकते हो क्लियर। जब मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ, ब्लेंड कर रही हूँ, ये बहुत आसानी से ब्लेंड हो रहा है। एंड उसके अलावा इसकी फिनिश इतनी नेचुरल, इतनी नेचुरल, आप देखो ध्यान से, ऐसा लग रहा है मेरी ही स्किन है जो और बेटर हो गई है, मतलब बिना दाग धब्बों की हो गई है, कोई डार्क सर्कल नहीं है, कोई एक्ने मार्क नहीं है मेरी स्किन पे। इतनी ज़्यादा मेरी स्किन जो है वो फ्लॉलेस लग रही थी। और मैंने फिर दूसरी साइड ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड किया, दोनों ही तरीके से ये बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रहा था, फिनिश बहुत अच्छी आ रही थी। वैसे ब्लेंडर की हेल्प से मुझे इसको ब्लेंड करना ज़्यादा पसंद आया। जो इस तरीके के बेस प्रोडक्ट होते हैं ना, जब ब्लेंडर की हेल्प से आप ब्लेंड करते हो, पहले आप ऐसा कर सकते हो कि ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लो, फिर हल्का सा आप ब्लेंडर चला लेते हो तो फिनिश बहुत अच्छी आती है आपके बेस की। सो, मैं तो बहुत खुश थी क्योंकि ये बहुत लाइट वेट लग रहा था, बिल्कुल भी चिप चिप या हैवी फील नहीं हो रहा था इसको लगाने के बाद। फिर मैंने कहा चलो इसका कॉन्टोर शेड जो है वो भी अब ट्राई कर लेते हैं। इस पैलेट की अब मैं आपको कुछ खास बातें बताती हूँ। सबसे पहली चीज़, इसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है, कवरेज बहुत अच्छी है, ब्लेंडिंग इतनी ईजी है कि झट से प्रोडक्ट ब्लेंड हो जा रहा है। एंड जैसा कि अगर हम सोचते हैं ना कि ये क्रीम प्रोडक्ट है तो ये काफ़ी स्किन हमारी ऑयली लगेगी, चिपचिपी लगेगी। सो गाइस देखो अभी जो मौसम है वो इतना गर्म नहीं है, मैं कॉम्बिनेशन स्किन की हूँ, तो जब मैंने आज इसे अप्लाई किया ना तो बिल्कुल भी स्किन चिप चिप नहीं हो रही थी, एकदम मैट मेरी स्किन थी। मुझे लग ही नहीं रहा था मैंने कोई क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट लगाया है। सो ओवरऑल मैं यही कहूँगी कि मुझे ये पैलेट काफ़ी पसंद आया है। सो, जिनकी ड्राई स्किन है वो तो हर सीज़न में इसको यूज़ कर सकते हैं और जिनकी स्किन ऑयली है मे बी उनको गर्मियों में ये प्रोडक्ट उतना पसंद ना आए, क्योंकि गर्मियों में हम जो ऑयली स्किन वाले होते हैं उनको कोई भी क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट पसंद <laughs> वैसे भी नहीं आता। बट प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, ट्राई करना चाहते हो, इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो।
सो आई होप गाइज इस कंसीलर पैलेट की डिटेलिंग मैं आप सबके साथ अच्छे से क्लियर कर पाई हूँ और आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। लेना चाहते हो इस पैलेट को तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इसे बाय कर सकते हो। सो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, आपके लिए ज़रा सी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। So thank you guys, thanks for watching.